Welcome to new lesson. कल के लेसन में हमने ये फॉर्म लगाया था अपनी वेबसाइट के ऊपर, जिसके थ्रू लोग अपनी डिटेल सबमिट कर सकते हैं। अब मैं क्या चाहता हूँ कि जैसे कोई ये फॉर्म सबमिट करे तो मेरे पास उसकी डिटेल्स आ जाए। तो सपोज करो ये मेरी वेबसाइट है, आप यहाँ पे आए, आपने यहाँ पे अपनी डिटेल सबमिट की, तो मैं चाहता हूँ जैसे ही आप ये डिटेल सबमिट करें, ये डिटेल्स मेरे पास पहुँच जाए, है ना, ताकि मैं आपके साथ फॉलोअप कर सकूँ। तो ये करना बहुत ही सिंपल है। डब्ल्यू पी फॉर्म्स के अंदर आप सीधे अपने डैशबोर्ड के अंदर जाओगे, देन आप जाओगे डब्ल्यू पी फॉर्म्स, आप यहाँ देख सकते हो डब्ल्यू पी फॉर्म्स, आप यहाँ जाओगे एंड देन आप जाओगे ऑल फॉर्म्स के अंदर, राइट। ऑल फॉर्म्स के अंदर आप जाओगे, आप देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है एंट्रीज का, राइट, बट ये पेड प्लान के लिए है, फ्री प्लान में आप ये एंट्रीज नहीं देख सकते, ठीक है। तो हम जाएंगे ऑल फॉर्म्स के अंदर और हम यहाँ जाएंगे एडिट के अंदर, और यहाँ पे आप देख रहे हो सेटिंग्स है, आप यहाँ जाओ और यहाँ है देखो कॉन्फर्मेशन, सॉरी नोटिफिकेशंस, नोटिफिकेशंस में आपको जानी है और यहाँ पे लिखा है ना सेंड टू ईमेल एड्रेस, आप यहाँ अपना वो ईमेल एड्रेस लिखो जिस ईमेल एड्रेस पे आपको कॉन्फर्मेशन चाहिए, आपको डिटेल्स चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपना ईमेल लिखा, एक बार मैं खुद कंफर्म कर लूँ यही ईमेल है ना, हाँ यही है, तो ये मैंने लिख दिया। अब ये पूछ रहा है ईमेल का सब्जेक्ट क्या लिखना है, है ना, तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे न्यू लीड, और फॉर्म का नाम ऐसे ही छोड़ देते हैं, और ईमेल हम वही यहाँ पे डाल देते हैं दोबारा फ्रॉम ईमेल में, दैट्स इट. और आप इसे कर दो सेव और इसे आप कर दो क्लोज, ठीक है। अब क्या करते हैं, अब एक बार जाते हैं और फॉर्म हम फिल करके देखते हैं। अब यहाँ दो सिचुएशन होंगी, एक तो ये होगा कि या तो मेरे पास डिटेल्स आएंगी, ये जो मेरी ईमेल बॉक्स है इस पे डिटेल आएगी, या डिटेल नहीं आएगी। अगर डिटेल आएगी वेल एंड गुड है, अगर डिटेल नहीं आती है तो उसका भी एक सोल्यूशन है जो हम करेंगे, उसके बाद हमारे पास डिटेल आ जाएगी। तो अभी मैं जस्ट एक फॉर्म फिल कर देता हूं और फिर देखते हैं कि हमारे पास आती है कि नहीं डिटेल, ठीक है। फॉर्म फिल कर दिया, अब मेरे पास यहाँ डिटेल आ जानी चाहिए। सो वेट करते हैं पाँच दस सेकेंड, स्पैम में भी देख लेते हैं, ये देखो आ गई।
बिल्कुल परफेक्ट है, राइट। तो यहाँ से इसको कर दो रिपोर्ट नॉट स्पैम। यहाँ देखो आप में से एक दो लोगों ने कल यहाँ से भर के भी देखा है शायद, है ना, जो आप लोग कोर्स कर रहे हैं शायद आप लोगों में से किसी ने भरा होगा, और ये जो है मैंने कल भरा था, राइट। अब ये आ रही है, अगर ये नहीं आती, ठीक है, अगर ये आपके पास डिटेल नहीं आती तो आपको क्या करना पड़ता वो मैं आपको बताता हूं। अगर आपके पास ये डिटेल नहीं आती तो आपको एक एस एम टी पी इंस्टॉल करना पड़ता। S M T P plugin है डब्ल्यू पी फॉर्म का, आपको वो प्लगइन इंस्टॉल करना पड़ता, W P form, W P S M T P. उसके बाद आपको जो सेंडग्रिड है या सेंडग्रिड जैसे और ईमेल सर्विस प्रोवाइडर हैं उनके साथ आपको रजिस्टर करना पड़ता, देन आपको दोनों को इंटीग्रेट करना होता, उसके बाद आ, आपके पास मेल आ जाती। अभी हमारे पास मेल आ रही है तो हमें किसी टेंशन की जरूरत नहीं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सेक्शन बना के मैंने यहाँ पे ये डिटेल डाल दी, यहाँ पे सेक्शन बना के मैंने सर्विसेज के बारे में डाल दिया, यहाँ पे एक और सेक्शन बनाया था जिसमें मैंने आपको बैकग्राउंड इमेज ऐड करके दिखाया था और उस पर टेक्स्ट लिखा था। देन यहाँ पे मैंने अपना ब्लॉग पोस्ट डाल दिया और यहाँ पे मैंने अपना फॉर्म डाल दिया, राइट। तो अब ये काफी अच्छे से उभर के मेरी वेबसाइट आ रही है। इसे मैं और अपने हिसाब से क्या कर सकता हूँ, अपने हिसाब से मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। अभी जैसे मेरे पास एक दो डाउट्स आ रहे थे आप लोगों के कि और कौन-कौन सी थीम्स हैं जो कि आप यूज कर सकते हो, तो देखो वर्डप्रेस में हजारों थीम्स हैं जो कि आप यूज कर सकते हो। मैं हजारों थीम्स ट्राई कर चुका हूं, बट ये जो ओशियन डब्ल्यू पी थीम है ये बाई फार सबसे बेस्ट फ्री वर्डप्रेस थीम है, सबसे बेस्ट फ्री वर्डप्रेस थीम है। इसके अंदर कस्टमाइजेशन ऑप्शंस बहुत हैं, तो आप इजीली इसको कैसे भी कस्टमाइज कर सकते हो। तो I will recommend कि आप इसी थीम को यूज करो, इसी थीम के साथ आप थोड़ा टेस्ट करो इधर उधर और आप देखो कि आपको क्या चाहिए। आप I am sure आप जो भी चाहिए आपको इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। अब देखो वर्डप्रेस की सबसे बड़ी ताकत क्या है कि वर्डप्रेस के थ्रू एसईओ करना बहुत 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 ज्यादा आसान है। नॉट ओनली एसईओ, वर्डप्रेस में प्लगइन्स होते हैं, है ना, प्लगइन्स होते हैं, तो आपको जिस चीज की भी जरूरत है उसके लिए आप प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो और अपना काम कर सकते हो। जैसे एंड्रॉइड में एप्स होती है ना, सपोज आपको टॉर्च चाहिए और आपके फोन में इनबिल्ट टॉर्च नहीं है, तो आप क्या करते हो, आप जाके टॉर्च ऐप इंस्टॉल करते हो एंड्रॉइड प्ले स्टोर से और टॉर्च आपके फोन में आ जाता है। सिमिलरली वर्डप्रेस में आपको जो चीज भी चाहिए उसके लिए आप सिंपल क्या कर सकते हो, प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो और उसे एक्टिवेट करो, इंस्टॉल करो और आपका काम बन जाएगा, है ना। तो कोई भी काम आप थ्रू प्लगइन्स वर्डप्रेस के अंदर कर सकते हो।
अब हम आते हैं, ये तो हमारा होम पेज है जो हमने बनाया है, राइट, और ये है हमारा ब्लॉग पेज। ब्लॉग पेज पे क्या आ रहा होगा, हमारे जो लेटेस्ट ब्लॉग्स हैं वो यहाँ पे आ रहे हैं ब्लॉग पेज के अंदर, राइट। ब्लॉग के अलावा आप यहाँ देखो हमने और पेजेस बनाए थे, जैसे हमने बनाया है कोर्स का पेज, ठीक है। अब मैं क्या चाहता हूं, इस कोर्स के मेन्यू के अंदर दो सब मेन्यू, जैसे ही मैं इस कोर्स को क्लिक करूं तो इसके अंदर मुझे सब मेन्यू दिखे, इसके अंदर मुझे दो पेजेस अलग से दिखे, ठीक है। तो सपोज मैं कोर्सेज के अंदर दो पेजेस क्या चाहता हूं, एक मैं चाहता हूं से फेसबुक एड्स कोर्स, एक मैं चाहता हूं गूगल एड्स कोर्स। वो कहां दिखे, इस कोर्सेज के अंदर सब मेन्यू दिखे, है ना। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले मुझे दो पेजेस बनाने पड़ेंगे। तो मैं पेजेस पे जाऊंगा और देन मैं करूंगा ऐड न्यू। ऐड न्यू किया मैंने और इसका मैंने नाम लिख दिया सपोज फेसबुक एड्स कोर्स, और इसको मैंने किया पब्लिश, ठीक है, इसे किया मैंने क्लोज, और मैं वापस गया ऐड न्यू पे और इसको मैंने किया गूगल एड्स कोर्स, ठीक है, इसको मैंने किया गूगल एड्स कोर्स और इसे मैंने किया यहां से पब्लिश, पब्लिश। अब मैं क्या चाहता हूं कि ये जो दोनों पेजेस हैं ये इस कोर्सेज के अंदर सब मेन्यू दिखे, सब मेन्यू, ठीक है। तो ये करना बहुत ईजी है। क्या करना है मुझे, मुझे सबसे पहले जाना है अपीयरेंस में, देन मुझे जाना है मेन्यूज के अंदर, और यहाँ पे मेरा हेडर मेन्यू आ रहा है, ये रहा मेरा कोर्सेस। अब यहाँ पे देखो अभी दो मैंने ऐड किए थे, Google ads course, Facebook ads course, इसको मैंने किया ऐड टू मेन्यू। अब मैं क्या करूंगा, इस गूगल को ड्रॉप करूंगा और कोर्सेस के ऐसे थोड़ा सा आगे कर दूंगा। सिमिलरली मैं कर दूंगा फेसबुक को राइट, और इसको कर दूंगा मैं सेव मेन्यू। बहुत ही सिंपल। अब मैं वापस जाता हूं और इसको मैं करता हूं रिफ्रेश। अब आप देखो कोर्सेज के अंदर मुझे दो सब मेन्यू दिख रहे हैं, Google ads course, Facebook ads course. अब अगर मैं कोर्सेज पे क्लिक करता हूं तो कोर्सेज वाला पेज अभी भी क्लिक हो रहा है। मैं चाहता हूं कि ये कोर्सेज वाला पेज क्लिक ना हो, जस्ट गूगल और फेसबुक दिखे, ये कोर्सेज वाला क्लिकेबल ना हो, राइट। तो मैं क्या करूंगा, सिंपल है, मैं वापस आऊंगा यहाँ कोर्सेज के अंदर और इसको मैं कर दूंगा डिसेबल लिंक, राइट। इसको मैंने कर दिया डिसेबल लिंक और इसको मैंने कर दिया सेव मेन्यू, ठीक है जी, डिसेबल लिंक और फिर मैंने किया सेव मेन्यू। अब मैं वापस आता हूं अपने यहाँ पे अपने वेबसाइट पे और कोर्सेज का लिंक देखो अब क्लिक नहीं हो रहा कोर्सेज, ठीक है। ये गूगल एड्स कोर्स क्लिक हो सकता है, बट वो वाला पेज कोर्सेस अब क्लिक नहीं होगा, राइट। तो हम आ जाते हैं अपने होम पेज पे। अब ये मेरी बाकी पेजेस थे, जैसे ये कॉन्टेक्ट अस है, अब मुझे इन्हें डिजाइन करना है, तो इसे मैं कैसे करूंगा, तो वापस मैं आया कॉन्टेक्ट पेज पे, ठीक है। अब मैं वापस आऊंगा इधर, इधर आऊंगा पेजेस, ऑल पेजेस, और यहाँ देखो कॉन्टेक्ट अस पेज है, इसको करो यहाँ से एडिट, और यहाँ पे देखो ऑप्शन आ रहा है एडिट विद एलिमेंटर, तो क्लिक कर दो एडिट विद एलिमेंटर। बहुत ही ज्यादा सिंपल है। अब देखो यहाँ प्रॉब्लम क्या हो रही है कि अगेन इस पेज में भी ये साइड में साइड बार आ रहा है और ये सारी चीजें आ रही हैं, ब्रेड क्रम्ब आ रहा है, टाइटल आ रहा है, तो मुझे ये सब नहीं चाहिए, राइट। तो ये डिसेबल करने के लिए क्या करूंगा, एग्जिट टू डैशबोर्ड जाऊंगा, इस पेज को मैं बेसिकली फुल विथ कर दूंगा, है ना। तो मैं मेन पे आऊंगा और यहाँ पे मैंने इसको कर दिया हंड्रेड परसेंट फुल विथ और इसको मैंने कर दिया अपडेट। अब मैं आया यहाँ पे टाइटल पे और टाइटल को मैंने कर दिया डिसेबल और इसको मैंने कर दिया अपडेट, ठीक है। बहुत ही ज्यादा आसान। अब मैं वापस आया और आके इसको मैंने किया रिफ्रेश। अब आप देखो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा, जस्ट ये आ रहा है, ये विजेट वाला एरिया आ रहा है। तो मैं वापस आया और, अ, मैं आया फुटर पे और विजेट को मैंने कर दिया डिसेबल और इसको मैंने कर दिया अपडेट। वापस आया मैं और इसको मैंने किया रिफ्रेश। अब देखो ये सही हो गया, राइट। अब ये पेज मुझे डिजाइन करना है, तो मैं क्या करूंगा, अगेन एडिट विद एलिमेंटर, ठीक है, सिंपल किया मैंने edit with Elementor and then plus नया सेक्शन ऐड करूंगा, देन मैं नया सेक्शन ऐड करूंगा, आ गया। अब सपोज आपको बैकग्राउंड में कोई इमेज चाहिए, ये कॉन्टेक्ट अस पेज है, तो मैं जाता हूं एक बार पिक्सल्स पे, यहां से मैं फ्री इमेजेस वो कर सकता हूं और यहां पे मैं लिखता हूं कॉन्टेक्ट अस, ठीक है, कॉन्टेक्ट अस लिखता हूं मैं, और यहाँ पे कोई अच्छा सा इमेज देख लेते हैं। सो कौन सी इमेज लें, चलो ये वाली ले लेते हैं, इसे क्लिक करते हैं और यहाँ से इसे करते हैं मीडियम और इसे करते हैं डाउनलोड, इसे क्लोज कर दो और ये रही इमेज, इसे करो शो इन फोल्डर और एक बार इसका साइज देखो क्या है। देखो 105 केबी की इमेज है। तो आप चाहो तो एक वेबसाइट है tiny P N G dot com, है ना, यहाँ से जाके आप अपनी वेबसाइट को कंप्रेस कर सकते हो, अपने इमेज को कंप्रेस कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इसको मैंने सेलेक्ट किया। अब ये देखो 108 केबी की इमेज थी, इसने कंप्रेस करके 44 केबी कर दिया। अब मैं इसको कर लेता हूँ यहाँ से डाउनलोड। अब मैं जाता हूँ वापस यहाँ अपनी वेबसाइट पे। अब मुझे ये बैकग्राउंड इमेज रखना है, है ना, तो ये मैंने सेक्शन क्लिक किया, मैं गया स्टाइल के ऊपर और बैकग्राउंड टाइप में क्लासिक है तो मैंने क्लासिक क्लिक किया। यहाँ से मैंने इमेज क्लिक किया और देन मैंने अपलोड फाइल किया, देन मैंने सेलेक्ट फाइल किया और ये रही इमेज, इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने इसको किया इंसर्ट, ठीक है। और पोजीशन को आप ऐसी रहने दो, अटैचमेंट ऐसी रहने दो, रिपीट को छोड़ दो, साइज को कर दो कवर, ठीक है, और आ जाओ लेआउट पे और हाइट को कर दो फिट टू स्क्रीन, ठीक है। हाइट को कर दिया मैंने फिट टू स्क्रीन। अगर आप चाहते हो तो हाइट को आप मिनिमम हाइट भी कर सकते हो और यहाँ से आप हाइट को चेंज कर सकते हो। तो अगर चेंज करना है तो ऐसे चेंज कर दो और स्टाइल पे जाओ और ये जो पोजीशन था इसको कर दो सेंटर सेंटर, ठीक है। अब अगर आप इसकी ओपेसिटी करना चाहते हो, थोड़ा सा इसके ऊपर कोई कलर डाल के आप इसको थोड़ा सा चेंज करना चाहते हो तो आप उसके लिए ओपेसिटी यूज कर सकते हो, है ना। तो जैसे आप इधर जाओगे वापस बैकग्राउंड पे, इधर देखो ओपेसिटी का ऑप्शन होगा कहीं, स्टाइल पे जाओ, इमेज आ रहा है, स्लाइड शो, पोजीशन, ये रहा ना बैकग्राउंड ओवरले। बैकग्राउंड ओवरले पे आपको जाना है और आपको कलर सेलेक्ट करना है, राइट। तो बैकग्राउंड यहाँ पे जाना है आपको और से मैंने लिया ब्लैक कलर, राइट। अब ये देखो कैसे थोड़ी सी इमेज ब्लैक सी हो गई, हो गई ना। और यहाँ से मैं उसको कम भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड ओवरले जिसे हम ओपेसिटी कहते हैं, आप वो यूज कर सकते हो। अब इसके ऊपर सपोज मैं लिखना चाहता हूँ कुछ, तो ये मैंने हेडिंग उठाया और लिखा नीड हेल्प, ठीक है। और इसको करते हैं यहाँ पे सेंटर और स्टाइल करते हैं, टाइपोग्राफी पे जाते हैं और यहाँ से मैं इसको करता हूँ न्यूनीटो और कलर चेंज करके मैंने कर दिया वाइट और वापस टाइपोग्राफी में आया और इसको मैंने फॉन्ट बड़ा कर दिया, ठीक है। और इसको मैंने कर दिया अपडेट।
ठीक है, अब इसके नीचे आप और अपना चीज़ें डाल सकते हो, जो भी आपका फ़ोन नंबर है, ईमेल एड्रेस है, वो नीचे आप डाल सकते हो। ठीक है, तो सेम मैंने यहाँ पे एक नया सेक्शन बनाया, एक ये सेक्शन लिया मैंने, ठीक है, और इनर सेक्शन लिया मैंने एक, और इसके अंदर मैंने इनर सेक्शन डाला और मैं वापस गया और यहाँ से मैंने आइकन वाला उठाया, ठीक है, और इसको मैंने कर दिया आइकन लाइब्रेरी में जाके फ़ोन, ठीक है, ये रहा फ़ोन, और इसको कर दिया मैंने इंसर्ट, ठीक है, और अब मैं ले लेता हूँ हेडिंग, इसके नीचे डाल देता हूँ, और, और यहाँ पे आप लिख दो अपना फ़ोन नंबर one two three four five six seven eight nine जो भी है, ये मैंने डमी लिया है जस्ट, और स्टाइल में जाके कलर वगैरह चेंज कर दो, राइट, बहुत ही सिंपल। यहाँ से आप फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हो, ठीक है। जैसे ये डिज़ाइन किया मैंने, ऐसे ही मैं इसे भी डिज़ाइन कर सकता हूँ, और इसको मैंने कर दिया अपडेट। हाँ, वापस गया मैं और एग्जिट टू डैशबोर्ड। अब इधर से वापस चले जाओ वेबसाइट पे, ठीक है। तो जैसे अगर आप वापस जाओगे कॉन्टेक्ट अस पे तो आपको दिख जाएगा। तो आप ऐसे ही इसको और बढ़िया तरीके से क्या कर सकते हो, डिजाइन कर सकते हो, ठीक है। सो आई होप कि आप अपने पेजेस को डिजाइन कर रहे हो सही से, आपकी वेबसाइट बन रही है। कल के लेसन में हम सीखेंगे कि 6-7 प्लगइन्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा वर्डप्रेस के, जो कि आपको जरूरी है रखना अपने, अ, वेबसाइट के लिए, ठीक है जी। तो कल मिलेंगे हम नए प्लगइन्स के साथ, प्लस आने वाले लेसन्स में मैं आपको एक ब्लॉग वेबसाइट भी पूरा बना के दिखाऊंगा। ज्यादा ब्लॉग में करना नहीं है, बट मैं आपको दिखा दूंगा कि अगर आप ब्लॉग वेबसाइट बना रहे हो तो उसके लिए कैटेगरी वगैरह कैसे करके आपको मेन्यू बनाना है। प्लस आगे हम ई कॉमर्स वेबसाइट भी सीखेंगे, प्लस हम प्लगइन्स के बारे में और ज्यादा सीखेंगे आगे जाके, ठीक है। So thank you so much for watching this lesson.